facial तो आप सभी कराते होंगे। क्या आपको पता है हमें कम से कम महीने में दो तीन बारी facial ज़रूर कराना चाहिए। लेकिन क्या ये पॉसिबल है कि दो तीन बारी इतने महँगे facial हम पार्लर से जाके करा पाए? क्योंकि सस्ते से सस्ता facial भी कराते हैं तो दो तीन हज़ार का बिल्कुल पड़ता है। इससे अच्छा है कि आप बहुत ही ज़्यादा शौकीन है तो एक बारी पार्लर से facial करा लिया, बाकी के दो बारी आप घर पे facial कर ले। अब करे तो करे कैसे, और वो भी बिना facial किट खरीदे, और वो भी घरेलू तरीके से अगर मैं आपको बताऊँ तो। तो आज मैं आपको एक ऐसा facial करने का घरेलू तरीका बताऊँगी जिसमें आपका एक पैसा भी खर्च नहीं होगा। लेकिन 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 जो facial के बाद निखार आएगा, वो जो आप पार्लर से facial कराएँगे ना, उससे बहुत ही ज़्यादा आपके फेस पे निखार आएगा, बल्कि कई गुना निखार आएगा। और इस बार आपके चेहरे पे जो ग्लो आएगा, जो आपका चेहरा साफ़ होगा, वो लंबे टाइम तक टिकेगा, कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, क्योंकि हम घर की चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट की दिक्कत भी नहीं होगी। और जो भी चीज़ें हम यूज़ करेंगे, आपको सारी आपके रसोई घर में ही मिल जाएगी, वो भी बिना एक भी पैसा खर्च किए। और ये facial आपके चेहरे के सारे मैल को निकालेगा और सारे आपके चेहरे के कालेपन को खत्म करेगा, आपके चेहरे के काले दाग धब्बों को स्पेशली खत्म करता है और आपके चेहरे की झाइयों को ये खत्म करता है, आपके चेहरे को टाइट बनाएगा, झुर्रियाँ आपकी मिटाएगा, ढीली स्किन को टाइट बनाएगा। आपने काफी देखा होगा कि जैसे थोड़ी सी थर्टी प्लस एज होती है, फेस हमारा सिकुड़ना स्टार्ट हो जाता है, इधर इधर झुर्रियाँ पड़ना स्टार्ट हो जाती है, झाइयाँ पड़ना स्टार्ट हो जाती है, नाक पे पड़ जाती है, फेस पे पड़ जाती है, फोरहेड पे पड़ जाती है इधर को। तो ये facial से आप अपनी जो सन टैनिंग है, दाग धब्बे है, गंद मैल से फेस को सारा निकाल के बिना एक भी पैसा खर्च किए घर पे बिल्कुल आपके चेहरे को साफ कर पाएँगे। तो जिस सुंदर सुंदर बनना है तो कुछ तो करना पड़ेगा ना, तो हम ये घरेलू facial करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे आपने बनाना है, कैसे अप्लाई करना है। दो तीन स्टेप होंगे जी, आपने सेम तरीके से कर लेने और आपके फेस पे वो ग्लो आएगा, वो निखार आएगा कि सब देखते रह जाएँगे। और जो आपने पार्लर से जो एक facial कराया था ना महीने का, उससे कहीं ज्यादा आपकी स्किन साफ होगी, निखार आएगा इस घरेलू facial के साथ। आई गारंटी, शर्त लगाती हूँ मैं आपसे। तो हमने करना क्या है जी, हमको सबसे पहले तो देखो चाहिएगा, या तो आपको लेना है संतरा, आपके पास है तो अच्छी बात है, वरना इजीली मिल ही जाता है मार्केट में, या फिर आपको लेना है टमाटर। आपने इन दोनों में से एक चीज का इस्तेमाल करना है। लेकिन अभी दो रोज पहले, दो दिन पहले मैंने टमाटर का यूज किया था अपने फेस पे, तो इसका गुण मुझे मिल चुका है। अभी मैं संतरे का यूज करूँगी। आपके पास संतरा नहीं है तो आप बिल्कुल टमाटर यूज कर सकते हैं, और जब आपके पास संतरा हो अवेलेबल घर में आए, आप लेके आए, तो फिर आप संतरे का भी यूज कर सकते हैं। आपने पूरे संतरे का यूज नहीं करना है, आपको इसमें से एक दो पीस लेने हैं, संतरे के स्लाइस लेने हैं।
आप यकीन मानिए, संतरा हमारी स्किन के लिए, हमारे फेस के लिए इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें विटामिन सी होता है। संतरा जो होता है, ये आपके चेहरे के काले दाग धब्बों को मिटाता है, चाहे पिंपल्स के दाग है, चाहे टैनिंग के दाग है, चाहे आपके फेस पे झाइयों के दाग है, सबको ये मिटाता है। और संतरा आपके चेहरे के रंग को गोरा बनाता है, स्किन को फेयर करता है, पिंपल्स को खत्म करता है। तो आपने क्या करना है, आपको कम से कम जो है दो इसके हम स्लाइस ले लेंगे संतरे के। तो ये हमने अच्छे से दो स्लाइस लिए। फिर जी हमने चाहिए, हमको चाहिएगा एक कटोरी, आपने एक खाली कटोरी ले लेनी है, ठीक है। तो हमने जो ये संतरा लिया है, आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा जैसे चाकू से काट के इसका जो अंदर का जूस है, पल्प है, जो भी है संतरे में, मैं इसके छोटे छोटे इस तरह से इसके स्लाइस करके इसमें डाल दूँगी ताकि इजीली इसका जो रस है वो निकल पाए। आप चाहे तो मिक्सी में भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत सॉफ्ट होता है तो ऐसे ही भी हो जाएगा। और हम इससे अच्छे से मसाज करेंगे आगे, तो हमें थोड़ा जो मोटा मोटा रहे ना वही हमारे लिए अच्छा है। तो आपने दो स्लाइस संतरे का लिया, आप तीन भी ले सकते हैं, आप जितना मर्जी ले सकते हैं। फिर आपने एक स्पून लिया, इस तरह से इसको कर लेना ताकि थोड़ा जो है मैश हो जाए अच्छे से और इसका जो सारा जूस है वो निकल जाए और आप अपने चेहरे पे अप्लाई कर पाए और अपने चेहरे को ऐसे निखार पाए कि बस कमाल ही हो जाएगा। दो तीन स्टेप होंगे, सेम आपने करना है। सबसे पहले तो हम संतरे का जो ये छिलका है और ये जो हमने जूस निकाला है, इसमें जूस भी निकल गया और छिलका भी है, इससे हम अपने फेस पे क्लिनजिंग करेंगे। उसके बाद से एक पैक बनाएँगे, उसके बाद से एक और एक facial cream टाइप बनाएँगे, वो हमने लगाना है और आप बहुत अच्छे से अपनी स्किन को, अपने फेस को घर पे ही क्लीन कर पाएँगे, ठीक है। तो चेहरा मैं यहाँ पे धो के बैठी हूँ, आपने अपना चेहरा धो लेना है। अब स्टार्टिंग में हम फेस वॉश कर सकते हैं, लेकिन बाद में हमको फेस वॉश नहीं करना है। मैंने थोड़ी सी लिपस्टिक लगाई है ताकि चेहरा थोड़ा फ्रेश लगे, बीमारों जैसा लगे ना लगे, वरना मेकअप नहीं किया है। अब आपने इस तरह से जो इसका रस इस तरह से आपके हाथों पे लग जाएगा, ऐसे करना है और अपने फेस पे ऐसे लगाना है, ठीक हुआ। इस तरह से ये हमने लगाया और फिर जो हमने ये जो संतरे के साबुत ये छिलके हैं ना, फिर ये लेना है। इसीलिए मैंने इसको मिक्सी में नहीं किया, मिक्सी में करे तो थोड़ा मोटा रखना। फिर ये लिया और फिर आपने इस तरह से मसाज करना है, ऐसे एक छिलके के साथ। आपके चेहरे के सारे मैल गंदगी को बिल्कुल काट देगा, आपके चेहरे के कालेपन को खत्म करेगा, चेहरे को इस तरह से निखार देगा कि आप मुझे याद करेंगे कि दीदी आपने बहुत अच्छा नुस्खा बताया और इसने हमारे फेस को बहुत ही अच्छे से साफ करा। आप इसको अपने हाथों पे भी यूज कर सकते हैं, अपनी गर्दन पे भी यूज कर सकते हैं, जिधर भी आपको लगे यहाँ से मेरी स्किन खाली पड़ रखी है, आप वहां इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, क्योंकि खूबसूरत दिखना है तो थोड़ी मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी। जो कुछ भी अप्लाई नहीं करते हैं उनकी स्किन उम्र से पहले ही खराब होने लगती है।
और तीस की उम्र में पैंतीस, चालीस के लगते हैं, चालीस की उम्र में पचास के लगते हैं। तो अगर आप रखेंगे अपना ख्याल तो आपकी स्किन भी आपको कॉम्प्लीमेंट दिलाएगी और आप बहुत खूबसूरत लगेंगे। तो जी हमने इस तरह से करना है मसाज। अब मैं आपको सिर्फ चेहरे पे बता रही हूँ, आपको अपनी गर्दन भी इंक्लूड करनी है, गर्दन पे भी आपको करना है। अच्छे से रस लग चुका है, थोड़ा मैं हाथों से ऐसे मसाज कर लूंगी ताकि अपनी आप मेरी स्किन के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए, अच्छे से संतरे की जो का जूस मेरी स्किन में जाए और मेरी स्किन को हेल्दी बनाए और सारे गंद डेड स्किन को भी निकाले, ठीक है। तो इस तरीके से हमने पहले स्टेप में करना है। ये आपको कम से कम दस मिनट के लिए करना है। पहले स्टेप में आप ऐसे सफाई करेंगे अपने फेस की, बढ़िया से मन लगा के आपको करना है। अभी आपने क्या करना है, इसके अंदर और भी काफी ज्यादा बचा हुआ है तो हमें फेंकना नहीं है। आपको क्या करना है, इसके बाद से आपको लेना है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। अब ये जो बेसन जिसके आप घर में कढ़ी बनाते हैं, पकोड़े बनाते हैं, वही हमने बेसन लेना है। चेहरे के तेज को बढ़ाता है, चेहरे के रंग को गोरा करता है बेसन, और चेहरे पे जो है झुर्रियां खत्म करता है, चेहरे की दाग धब्बे झाइयों को भी बेसन मिटाता है। बहुत पुराने टाइम में जब साबुन वगैरह फेस वॉश नहीं होते थे, राजा रानियों के टाइम में, हमारी दादी नानियों के टाइम में बेसन से, मुल्तानी मिट्टी से, इन सब चीजों से ही चेहरा साफ करते थे, ओके। और ये हमने लिया बेसन, ठीक है। अब हमको तीसरी चीज इसको मिक्स करने के लिए लेना है दही। अब यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे हम दही यूज नहीं कर सकते, हमारी स्किन को सूट नहीं करता, तो क्या हम दूध ले रहे हैं? आप दूध नहीं लेंगे क्योंकि हमने इसमें संतरा मिलाया है, वो खट्टा है तो दूध फट जाएगा, तो आपको दही ही इसमें लेना है, है ना। कोई भी चीज में ऐसी चीज अगर मिलाएंगे वो फट जाती है, तो वो उसको जो फट ही गया तो वो आपकी स्किन के लिए क्या ही अच्छा होगा, ठीक है। तो हमने दही लेना है इतना कि जितना ही अच्छा सा पेस्ट बन जाए। अब हमको इसको मिक्स कर लेना है और मैं आपको बता नहीं सकती कि कितना ज़्यादा ये फायदेमंद है आपके चेहरे के लिए। हमने मिलाया संतरा, हमने मिलाया बेसन, हमने मिलाया दही, तीनों चीजें मिक्स कर लिया। अब आप चाहे तो थोड़ा सा इसमें एलोवेरा भी मिला सकते हैं, ठीक है, वो भी कोई इश्यू नहीं है। और अगर आप जो है आप बोलेंगे दही हमें यूज नहीं करना, हमें तो बिल्कुल ही सूट नहीं करता है, तो आप इसकी जगह गुलाब जल डाल सकते हैं, वरना दही सबको सूट करता है। और दही ना, दही में भी विटामिन सी होता है और चेहरे की झुर्रियों को मिटाता है दही, स्किन को टाइट बनाता है, ढीली स्किन को। तो दही वाकई में हमारे स्किन के लिए बहुत फायदेमंद होता है, जैसे कि हमारी बॉडी के लिए फायदेमंद होता है। तो बढ़िया सा ये पैक बन के रेडी है। अब आपने क्या करना है, आपको ये लेना है और अपने फेस पे इस तरह से लगाना है।
बढ़िया से पूरे फेस पे लगा के फिर आपको इससे भी करना है थोड़ी देर मसाज। आप करेंगे इसको लगा के पाँच सात मिनट मसाज और फिर आप इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। और हमने इसमें दही मिलाया तो बहुत इजीली सूखने वाला है नहीं, आप वो वेट करेंगे तो इंतजार करते रह जाएंगे। <laughs> तो आपने क्या करना है, जिस तरह से एक डिसेंट फेस पैक हम लगाते हैं, आपको 20 मिनट अपने चेहरे पे रखना है और उसके बाद नॉर्मल पानी से चेहरा धो लेना है। इतना सब करके आपको साबुन फेस वॉश का यूज नहीं करना है, ऑलरेडी आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। आपने करना क्या है, नॉर्मल पानी से धोएंगे, उसके बाद क्या करना है वो मैं आपको बता दूंगी, लेकिन साबुन फेस वॉश यूज करना है तो एक दो घंटे बाद ही करेंगे, आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ऑलरेडी बहुत बढ़िया से आपका फेस क्लीन हो जाएगा। तो ये हमने मस्त वाला पैक लगा लिया है जो कि दुनिया के सारे पैक से अच्छा है, बिल्कुल नेचुरल है, कोई केमिकल नहीं है। थोड़ा सा हम अपने हाथों पे लेंगे ये पैक और अपने फेस में मसाज करेंगे नीचे से ऊपर की तरफ सर्कुलर मोशन में ऐसे मसाज करके जो थोड़ी बहुत मैल गंदगी डेड स्किन रही होगी वो भी निकल जाएगी और आपका फेस बहुत अच्छे से निखरेगा। आपको ऐसे फ्रेश फील होगा, बिल्कुल फ्रेशनेस, जैसे कि आपने पार्लर से जो facial कराते हैं ना उसके बाद आपको फील नहीं होता, उससे अच्छा आपको ये facial फील देगा। बढ़िया से फेस को हमारे साफ करेगा, क्लीन करेगा, ठीक है। तो हमने ऐसे करना है मसाज अपने फोरहेड पे अच्छे से कर लेना, क्योंकि मैंने देखा है चेहरे से ज्यादा हमारा माथा काला पड़ा होता है, तो माथे को साफ जरूर से करना होता है बढ़िया से। आप बहुत ज्यादा हल्के हाथ से भी ना करें, बहुत ज्यादा टाइट हाथ से भी ना करें, ताकि हमारी डेड स्किन गंदगी निकल जाए। इतना हाथ तो हमारा होना ही चाहिए, जैसे आप facial कराते हैं ना, जितना उसमें होता है उतना टाइट हाथ आपने यूज करना है जितना facial के टाइम पे होता है, बढ़िया से। और आपको गर्दन पे, अपने हाथों पे, पैरों पे हर जगह यूज करना है। अब अगर आपका पैक बच गया है तो आप सोचेंगे कि इसको दूसरे दिन लगा लेंगे। देखिए नेचुरल चीजें हमने यूज करी है, उसमें जो है कोई ऐसा केमिकल नहीं है जो कि उसकी उसको बढ़ाए कि एक दो दिन रख लो खराब नहीं होगा। नेचुरल चीजें एक दो दिन में खराब हो जाती हैं, तो आप इसको अपने हाथों पे, पैरों पे यूज कर ले या किसी और को सिर्फ पैक पैक लगा दें, ठीक है। आप बासी चीजें यूज ना करें, फ्रेश चीज यूज करेंगे, उसका आपको बढ़िया से गुण मिलेगा। रख के स्टोर करके चीजों के गुण खत्म हो जाते हैं। तो बढ़िया से मसाज करके मैं इसको सूखने को छोड़ दूंगी। 20 मिनट बाद मैं इसको धो लूंगी नॉर्मल पानी से। फिर हमें क्या करना है वो भी बताती हूँ और मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाती हूँ। वाह, आप खुद देखो कैसे फेस एकदम से हुआ है क्लीन। और जो मैंने ये यूज किया है ना पैक, हल्का ब्राउन सा पड़ गया है, मैल गंदगी इसमें निकला है और चेहरा बिल्कुल चमचमाता साफ निकला है। तो वापस से पैक लगा लूंगी ताकि मुझे और अच्छे से क्लीनिंग मिले और मैं इसको 20 मिनट रख के वॉश करके फिर आपको आगे का बताती हूँ। ओके, फेस कैसे साफ हो गया एकदम, आप खुद देख सकते हो, बिल्कुल ब्राइटन होके निकला है। मैंने वीडियो स्टार्ट करा था मेरा चेहरा देखना वापस से जाके, और अभी देखना एकदम क्लीन हो गया है। भाई मजा आ गया मुझे तो यूज करके। तीसरा जो टोटका है हमारा, जो स्टेप है वो तो बचा ही हुआ है अभी, और दो स्टेप में ही बढ़िया से पूरी स्किन हो गई है क्लीन।
सारे मैल गंदगी को आपकी निकाल देगा। यार ये ज़रूर ट्राई करना आप, आपको ना कोई भी बढ़िया से बढ़िया से बढ़िया से बढ़िया महंगे से महंगे facial से अच्छा ये वाला facial ग्लो देगा, ज़रूर आपने यूज़ करना है। तो अभी तीसरे स्टेप में हमको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। आपको क्या करना है, आपको लेना है दही। तो ये हमारा दही है जिसमें से हमने अभी लिया था दही। आपको खट्टा दही लेना है, मीठा दही नहीं लेना है, चाहे घर का जमाया हुआ हो, बनाया हुआ हो, चाहे तो आप मार्केट से पैकेट वाला भी लाते हैं तो वो भी चलेगा। थोड़ा गाढ़ा दही हमने लेना है और फिर हमने लेना है आधा नींबू, ठीक है। आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसमें टमाटर का जूस रस डाल सकते हैं, इस तरह से निचोड़ के आधा बीच में से काट के, जैसे टमाटर को काटा उसका रस, वरना तो आप नींबू ही ले। हमने ये दो चीजें मिक्स की हैं। अब ये देखिए बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन पे फ्रेशनेस लाएगा, आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छे एक नेचुरल ब्लीच का काम करेगा और आपके फेस को ना ये जैसे झुर्रियां जो हो जाती है, सिकुड़ सा फेस जाता है, फेस पे जैसे वो नहीं आ जाता, ढीली स्किन झुर्रियां सी पड़ जाती है, उसको ख़त्म करके ये आपकी स्किन को टाइट बनाता है। वो बहुत बढ़िया टोटका है ये, ज़रूर अप्लाई किया करो। जैसे सिर्फ इनमें से, और ये जो मैंने आपको तीनों स्टेप बताए हैं ना, आप कभी चाहे तो इन तीनों में से कोई एक भी कर सकते हैं, वो भी आपकी स्किन को बड़े अच्छे से साफ करता है। सिर्फ ये लगा लिया या सिर्फ वो पैक लगा लिया या सिर्फ जो स्टार्टिंग में संतरा आपके घर में है, संतरे से आपका फेस ऐसे ऐसे क्लीन कर लिया, तो चेहरे पे नूर जो निखार आएगा ना, आप जैसे फ्रूट खाते हैं बहुत अच्छा होता है, वैसे फ्रूट लगाने में भी बहुत अच्छा होता है। आप ज़रूर अप्लाई किया करें। आपके घर में केला पड़ा है तो आपने केला लगा लिया, संतरा है संतरा लगा लिया, पपाया लगा लिया, आपके फेस पे बहुत बढ़िया से एक अलग ही नेचुरल ग्लो वो लेके आएगा। तो हमने ये बनाया और अपने फेस पे ऐसे इसको पहले अप्लाई करना है, फिर आपको थोड़ी सी देर करना है इससे मसाज। ये भी आपको भी थोड़ी देर तो कहने की बात है, पाँच सात मिनट तो कम से कम करना ही चाहिए ताकि आपकी स्किन को अच्छे से उसके गुण मिले। और अगर आपके पास अच्छा सा टाइम है तो आप दस मिनट भी कर सकते हैं। आप घर में ही, आपको कहीं अभी जल्दबाजी में जाना नहीं है। अब हमें बढ़िया से करना है मसाज, आठ दस मिनट कर लेना यार। आपके फेस के लिए अच्छा, आपकी झुर्रियों को मिटाता है, दही आपकी स्किन को टाइट बनाता है। भाई ये बिल्कुल फ्रेशनेस चेहरे पे लाएगा, सारी गंदगी को निकालेगा, स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, नेचुरल ब्लीच का काम करेगा और आपकी स्किन पे एक अलग ही निखार लेके आएगा, अलग ही नूर लेके आएगा कि आप बहुत सुंदर लगेंगे। और ये वाला तीन स्टेप का facial या घर में कर लेना और मुझे याद कर लेना, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ और भी लगानी है, वो भी बहुत ईजी है, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी। पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। अच्छे से हमने ऐसे ऐसे करके नीचे से ऊपर ऐसे मसाज करना है और आप इसको यूज़ करेंगे ना उसी टाइम भी आपको लगना फील हो जाएगा। अपनी स्किन पे हाथ फेरेंगे ना मसाज करने के लिए कि पहले कुछ खुरदरा खुरदरा लग रहा था और अभी फ्रेश सा लग रहा है आपको मसाज करने में भी, क्योंकि सारी हमारी गंदगी ऑलरेडी निकल चुकी ही है और थोड़ा बहुत कुछ बचा होगा नन्ना मन्ना सा, तो ये निकाल देगा। तो बढ़िया से कर लिया जी मसाज। अब इसको भी हमने नॉर्मल पानी से धोना है। फिर क्या लगाना है वो भी बताती हूँ। ओके, वेट करो। चेहरा मैंने धो लिया है और क्या ही निखार, क्या ही ग्लो फेस पे आया, आप खुद देख सकते हैं। कमाल की स्किन बिल्कुल हो गई है साफ। अभी हमने पानी को पोंछ लेना है। चेहरे का तौलिया देखो अलग रखे और उसको बाहर खुले में बहुत ज़्यादा थोड़ी बहुत देर तो धूप तो लगाना ही होता है, पूरा पूरा दिन ना पड़ा रहने दे कि वो उसमें पहले इतनी धूल मिट्टी घुस जाए और फिर आप उससे अपना चेहरा साफ करें, आपको फिर दाने निकले, पिंपल्स निकले। थोड़ा हाइजीन का ख्याल रखें। अपना फेस टॉवल थोड़ा धूप में दिन में बेशक डाल लिया, फिर वापस से उसको अंदर रख ले, ठीक है। और फेस हमेशा अलग टॉवल से ही पोंछे, आपको एक बार में समझ आ गया होगा, मैं बार बार बोल रही हूँ, ठीक है। तो अब के उसके बाद हमने क्या करना है, क्योंकि हमने अच्छा लंबा खासा प्रोसेस किया है, हमने पैक यूज़ किया है अपने फेस पे, तो आपको क्या करना है, आपको पूरा facial करके या तो कोई मॉइस्चराइज़र लेना है, सीरम जो आप अप्लाई करते हैं वो आपको लेना है, और आपको फिर उसको अपने पूरे फेस पे अच्छे से करना है अप्लाई, क्योंकि आपकी स्किन पे जो थोड़ी बहुत ड्राइनेस आई होगी, पैक लगाते हैं तो आती है, वो ख़त्म हो जाएगी और फेस को प्रॉपर मॉइस्चर मिलेगा और बहुत अच्छे से आपकी स्किन को जो है ग्लो कराएगा। और ये facial करके आप मुझे बिल्कुल याद करेंगे। शेयर कर देना है जो बड़े ही महंगे महंगे facial करा के बोलते हैं कि हमें फ़र्क पड़ा है, तब वो इसका फ़र्क देखेंगे तो उनको पता चलेगा कि क्या ही कमाल होता है। और मेरे पास एक कमेंट आया था कि यार पार्लर के बारे में तो ऐसा ना बोलो, <laughs> पार्लर वाले होंगे। नहीं, मैं बोल, मेरा मतलब वो नहीं है, मैं ये नहीं कहती हूँ पार्लर ख़राब है। अगर आपको बहुत बढ़िया बजट है आप बिल्कुल बार बार जाइए। मैं कह रही हूँ कभी कभी हमें नेचुरल चीज़ें भी लगानी चाहिए, मन को भी खुशी मिलती है और लगता है कि हाँ कुछ आज प्रोडक्टिव किया है, कुछ अच्छा किया, आप करके देखें आपको खुद अच्छा लगता है। बाकी आप हर जगह जा सकते हैं, ऐसे मैंने नहीं मना किया कि नहीं जाना है, ठीक है, बिल्कुल जाइए यार। कैसे फेस हो गया है ना क्लीन, बढ़िया लग रहा है ना। और गर्मियों के सूट पहनने को मिल रहे हैं, समर वाइब्स आ रही है। मैंने तो गर्मियाँ स्टार्ट होने से पहले ही जो ये कुछ नए सूट्स लिए हैं ना, इन दिनों में कहीं जाते हैं तो कुछ पसंद आ जाता है, या कोई हमने मैं, मैंने वीडियोस में दिखाया हो कभी कोई चीज़, मैंने वैसे शॉपिंग करी हो, अमेज़न वगैरह से सेल आती है तब भी वैसे भी कर लेते हैं। तो अभी उसको पहनने का मौका मिल रहा है, जो गर्मियों की शॉपिंग इकट्ठा हो के रखी थी, पहन नहीं पाए थे, सर्दियों में अच्छा लग रहा है, लेकिन ये दिन दिन के लिए ही है, शाम को ठंड हो जाती है तो समझ रहे हो ना। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you all my friends. Videos कैसे लगते हैं बताना, और अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है तो ये वीडियोस तो मैं रोज लाती रहती हूँ, सब्सक्राइब कर लेना है आपने, लाइक कर देना है, शेयर कर देना है। तो बाय बाय दोस्तों।